विधानसभा चुनाव नजदीक है, ऐसे में कई सीटों में चुनावी जंग काफी दिलचस्प हो चली है। इन्हीं सीटों में से एक रीवा से अलग होकर जिला बने mauganj की deotalab सीट है, जिस पर चुनावी टक्कर और चाचा भतीजे के बीच में है। सीट पर बीजेपी ने गिरीश गौतम को टिकट दिया है, तो वहीं कांग्रेस ने गिरीश गौतम के भतीजे पद्मेश गौतम को अपना प्रत्याशी बनाया है। दोनों ही उम्मीदवारों के बीच जुबानी जंग भी देखने को मिल रही है। देवतालाब के मतदाताओं की माने तो विधानसभा में मूलभूत सुविधाओं की भारी कमी है। रीवा देवतालाब विधानसभा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार पद्मेश गौतम ने बताया कि उनकी प्राथमिकता गांव में माहौल को शांत करना, भय का माहौल है और साथ ही पहली प्राथमिकता होगी स्थानीय मुद्दों पर काम करना।
हम कांग्रेस के प्रत्याशी को कोई माने नहीं है, हम तो विचारधारा के आधार पर लड़ने वाले व्यक्ति हैं। हम कांग्रेस की विचारधारा के खिलाफ हैं। कांग्रेस को उस विचारधारा के खिलाफ हमारी लड़ाई है जो कांग्रेस सनातन धर्म को नष्ट करने वाले, सनातन धर्म को डेंगू कहने वाले, मलेरिया कहने वाले लोगों के साथ इंडिया गठबंधन बना करके काम करती है और एक शब्द नहीं बोलती। जब उनके साथी बोलते हैं और जब ये कहते हैं कि इंडिया गठबंधन सिर्फ इसी के लिए बना हुआ कि सनातन धर्म को समूलतः नष्ट कर देंगे, तब भी कांग्रेस चुप हो जाती है। हम कांग्रेस को उस विचारधारा के खिलाफ हैं वो तुष्टीकरण की राजनीति करती है और हमास के द्वारा जब हमला होता है इजराइल के भीतर और छोटे बच्चों को गोलियों से भूना जाता है, उनके प्रस्ताव में एक शब्द नहीं निकलता उस आतंकवाद की घटना के बारे में, उस विचारधारा के विरोधी हैं। तो हम कांग्रेस के वैचारिक तौर पर विरोधी हैं। व्यक्ति।
इस बार देवतालाब विधानसभा क्षेत्र में केवल एक ही बात है कि लोगों ने पिछले पंद्रह वर्षों से उनके कामों को देखा है। पंद्रह वर्षों से वो लगातार यहाँ विधायक चुनते हुए आ रहा है। पिछले पच्चीस वर्षों से देवतालाब विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी का विधायक रहा है और वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष तो पंद्रह साल से है ही है। पंद्रह वर्षों में लोगों ने उनके क्रियाकलाप को देखा है। यह उनके क्रियाकलाप का भी मूल्यांकन होगा और मैं भी लगभग पिछले दस वर्षों से लगातार कांग्रेस पार्टी के लिए लगातार काम कर रहा हूँ। मुझे भी लोगों ने और पूरी विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने पद पे न रहते हुए भी देखा है। हम दोनों के बीच में लोग मूल्यांकन करेंगे। मेरा केवल इतना मानना है कि जिसे जनता अपना निर्णय सुनाएगी वह सिरोधार्य होगा।
आज कम से कम पचासों साल हो गए, मेरे बाप महतारी सब मर गए। अब हमारे लड़के बच्चे कोई बीमार हो जाए बरसात में हमको निकलने कोई जगह नहीं है, तो हमको चुनाव इससे क्या मतलब मेरे से? हम पद्मेश हाँ सब कुछ हम सब कुछ जान रहे हैं, लेकिन जब मेरे को कोई सुविधा नहीं, किसी को वोट देना नहीं है।
समस्या है कि मान लो कि पानी तोड़ दिया, नल भी नहीं, हम लोग को राशन कार्ड भी नहीं बना आज तक का। हम लोग एक रुपया नहीं पाते के पाते, ठेला रोड में लगाते हैं, कोई भी समस्या नहीं होता का होता है।
यहाँ चार माह हो गया हमारे नौड़िया में ट्रांसफार्मर जल गया है।
अभी तक नहीं लगा। हम लोग पानी बगैर मर रहे हैं।
सर हम लोग संतुष्ट नहीं हैं। इसका कारण ये है कि यहाँ अ, सबसे बड़ी कमी यहाँ शिक्षा की है, दूसरी स्वास्थ्य की है और हम लोग किसान परिवार से बिलोंग करते हैं। तो किसानी की अगर देखा जाए कि किसानों की सबसे बड़ी समस्या है सर लाइट की, पानी की, बिजली की बहुत बड़ी समस्या है।